हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. 31 अक्टूबर को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह arunachal प्रदेश की एक यात्रा पर गए, दौरे पर गए और वहां पर चूंकि 31 अक्टूबर जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिवस होता है, उन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक प्रतिमा का उद्घाटन किया और उनको भाई श्रद्धांजलि अर्पित की। लेकिन उस प्रतिमा के साथ-साथ उन्होंने एक और व्यक्ति के उपलब्धियों से जुड़ा एक संग्रहालय जो बनाया गया है उसका उद्घाटन किया और उसके बारे में चर्चा की। और ये भारत के इतिहास के साथ थोड़ी समस्या है, आजादी के बाद के इतिहास के बाद, कि हमको अक्सर जो भारत का जो मेनलैंड जिसको हम कहते हैं, जो भारत की मुख्य धारा है, वहां से जुड़ी चीजें तो पता रहती हैं, लेकिन देश के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में जो चीजें होती हैं उनके बारे में अक्सर हमको कोई खास जानकारी होती नहीं। तो आज जो है मैं आपको इसके बारे में ही बताऊंगा। आ, नाम थोड़ा कठिन है क्योंकि एक पूर्वोत्तर के व्यक्ति का नाम है मेजर रालेंगनाओ बॉब खथिंग। तो इनके बारे में आज मैं आपको अगले पांच मिनट में केवल बताऊंगा कि किस तरह से भारत के जो भूभाग से जो arunachal में तवांग का हिस्सा है उसको जोड़ने का श्रेय अगर किसी को दिया जा सकता है और किसी ने अगर उसको चीन के कब्जे या चीन की आक्रामक नीति से बचाया तो वो मेजर खथिंग ने बताया, मैंने बचाया। ऐसा क्या हुआ था, ऐसा क्या इन्होंने किया, इसके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। अ, अगले पांच सात मिनट में केवल बता दूंगा, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई अगर आप UPSC के लिए कौन सी किताबें पढ़ने वाले हैं या कौन सी किताबें आपको पढ़नी चाहिए, इस बात को लेकर आप फिक्रमंद हैं तो आप हमारी 18 किताबों का सेट खरीद सकते हैं एजे लाइव कोड लगा के चार हजार दो सौ निन्यानवे रुपए में। ये किताबें खरीद लेंगे तो आपको UPSC की पूरी तैयारी के लिए कोई भी अन्य पुस्तक नहीं खरीदनी पड़ेगी। और अगर आप एनसीईआरटी को लेकर चिंतित हैं कि आप एनसीईआरटी की पुस्तकें पढ़ते हैं लेकिन आपको ये क्लैरिटी नहीं आती, ये समझ नहीं आता कि यार जो आपने पढ़ लिया है कि वो पर्याप्त है या फिर नहीं है, या फिर उसमें कहीं बेकार की चीजें तो नहीं पढ़ रहे हैं, तो आप हमारा ये पांच किताबों का जो कंपाइलेशन है ये आप ले सकते हैं। सरलीकृत सीरीज है, काम की चीजें हमने एक साथ इकट्ठी कर दी हैं, जो चीजें काम की नहीं है उनको हटा दिया है। एजे लाइव कोड लगा के बारह सौ का मिल जाएगा, ग्यारह सौ निन्यानवे का आज ही ले लीजिए, आपका एनसीईआरटी का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए अब एक बार समझने का प्रयास करते हैं कि भाई ये पूरा मामला है क्या। तो जिसका, जिस, इसका उद्घाटन, जिनके एक संग्रहालय का, एक म्यूजियम का उद्घाटन रक्षा मंत्री ने किया, वो कौन थे? मेजर रालेंगनाओ बॉब खथिंग। भाई देखिए मैं पहले ही बता दूं क्योंकि ये अगर मैं उच्चारण में कोई अशुद्धता कर रहा हूं तो उसके लिए माफी चाहता हूं पहले ही। मेजर रोलिंग नाओ मेजर रालिंगनाओ नहीं होगा, बॉब खथिंग, इनके सम्मान में बनाया गया एक संग्रहालय है जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। तो इनको क्या श्रेय जाता है, आ, मेजर खथिंग को क्या श्रेय जाता है कि भारत में तवांग के क्षेत्र को, तवांग जो क्षेत्र है जो arunachal प्रदेश में है और जिसको चीन अब भी अपने हिस्से के तौर पर क्लेम करता है लेकिन कब्जा उस पर भारत का है, तो तवांग को भारत में शामिल कराने का श्रेय, ये श्रेय जो है मेजर खथिंग को ही जाता है। तो हुआ क्या था, उन्नीस सौ उनचास आते आते चीन ने अपनी आक्रामक नीतियां स्पष्ट कर दी थी और पूरे तिब्बत को अपना क्षेत्र जो है घोषित करना शुरू कर दिया था। चीन ने ऐसी एक योजना बना ली थी, उन्नीस सौ उनचास आते आते तिब्बत को अपना हिस्सा बना लिया था। लेकिन उस समय चीन के अत्याचारों से तंग होकर अलग-अलग जगहों से लोग भारत में आ रहे थे और तवांग का जो क्षेत्र था उसको लेकर एक विवाद होना तय था कि ये क्षेत्र जो है ये भारत में जाएगा या फिर ये क्षेत्र जो है ये चीन का हिस्सा बनेगा, इसको लेकर विवाद होना तय था। उस समय चूंकि पूर्वोत्तर में बड़ा राज्य असम था, तो असम के जो तत्कालीन राज्यपाल थे उन्होंने मेजर खथिंग को आदेश दिया कि आप जो है किसी तरह से तवांग को भारत में शामिल करने जाएं। याद रखिए, आज फिर भी अगर आप आज के जमाने के युद्ध की आप या फिर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने के संसाधनों पर नजर डालते हैं तो आपको ये चीजें तब भी उतनी दुष्कर नहीं लगती, क्योंकि आज हमारे पास अत्याधुनिक रडार हैं, हमारे पास अत्याधुनिक हथियार हैं, हमारे पास अत्याधुनिक वाहन हैं। लेकिन एक बार सोच के देखिए, जिस समय की मैं बात कर रहा हूं वो समय है उन्नीस सौ इक्यावन, जब एक नए नए स्वतंत्र हुए देश में एक सैन्य मेजर को यह आदेश दिया गया कि आप जाकर एक सुदूरवर्ती क्षेत्र पर कब्जा करें ताकि वो क्षेत्र जो है एक आक्रामक और निश्चित तौर पे सैन्य शक्ति में हमसे बड़ा पड़ोसी जो है वो हमसे छीन न ले। आ, मेजर खथिंग जो है वो उन्होंने एक बेहद दुष्कर मिशन जो है उसको शुरू किया। उन्होंने ये कहा जाता है कि सत्रह जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन से ये मिशन शुरू किया और बहुत ही दुर्गम पहाड़ इत्यादि चढ़ के बहुत ही दुष्कर जगहों पर जाकर इन्होंने क्या किया, एक तो वहां जाकर स्थानीय लोगों से मिले, स्थानीय लोगों का विश्वास जीता। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इन्होंने वहां पर क्या किया, स्थानीय लोगों का विश्वास जीता, न सिर्फ केवल एक सैन्य कार्रवाई करी बल्कि स्थानीय विश्वास को भी प्राप्त किया ताकि आने वाले समय में भी तवांग का क्षेत्र जो है वो मजबूती से भारत के साथ बना रहे। और आखिरकार चौदह फरवरी आते आते उन्होंने तवांग को भारत में शामिल कर लिया।
याद रखिएगा 14 फरवरी 1951 को तवांग भारत में शामिल हुआ और 1951 का ही सितंबर आते आते चीन इस क्षेत्र में बेहद आक्रामक हो गया। यानी कि यह बहुत ही ऑब्वियस है कि अगर इस समय तक तवांग को पूरी तरह से भारत में नहीं मिलाया गया होता तो निश्चित तौर पर हम तवांग को चीन के हाथों खो बैठते। तो तवांग का जो क्षेत्र भारत में आज शामिल है, इसका श्रेय निश्चित तौर पर मेजर बॉब खतिंग को जाता है। उनके सम्मान में, उनके ऑनर में जो है ये एक म्यूजियम का उद्घाटन किया गया है। उन्नीस सौ सत्तावन में इनको पद्मश्री दिया गया, बहुत सारे इनको सम्मान दिए गए। उन्नीस सौ सत्तावन में सरकार ने इनको पद्मश्री के सम्मान से सम्मानित किया। और अगर आप देखेंगे उन्नीस सौ बहत्तर से पचहत्तर तक ये म्यांमार में भारत के राजदूत रहे। उन्नीस सौ बहत्तर से पचहत्तर तक ये म्यांमार में जो हैं भारत के राजदूत के पद को संभाला इन्होंने। उन्नीस सौ बारह में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ सड़सठ में, इसके पहले उन्नीस सौ सड़सठ में ये नागालैंड के मुख्य सचिव भी बने। उन्नीस सौ सड़सठ में ये नागालैंड के मुख्य सचिव भी बने, चीफ सेक्रेटरी बने। और यह कहा जाता है कि इन्होंने न सिर्फ तवांग के क्षेत्र पर कब्जा किया था उस समय, बल्कि कब्जा करने के साथ-साथ इन्होंने वहां पर स्थानीय प्रशासनिक व्यवस्था भी स्थापित की। देखिए, यह एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि केवल ऐसा नहीं किया कि एक सैन्य तरीके से इन्होंने वहां पर कब्जा किया और कब्जा करके भारत सरकार को सौंप दिया और इनका काम खत्म हो गया, क्योंकि याद रखिएगा उस समय सीमाएं जो थीं वो बहुत ज्यादा निश्चित नहीं थीं। तो ऐसे में इन्होंने वहां पर एक शासन प्रशासन की व्यवस्था स्थापित की, जहां पर स्थानीय लोगों को भागीदारी का मौका दिया। और इस भागीदारी के कारण जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हुई कि ये क्षेत्र जो है, ये इसके जो स्थानीय लोग भी हैं उनकी जो हम कहते हैं उनका विश्वास, उनकी आस्था पूरी तरह से भारत में आ गई। और चीन जो है वो कभी भी, बहुत बार चीन ने क्लेम किया, दावा किया, लेकिन कभी भी वो तवांग के क्षेत्र में कुछ खास प्रगति, कुछ खास तरक्की कर नहीं पाया और ये क्षेत्र जो है आज भी भारत में सम्मिलित है। तो इस तरह से मेजर रोलिंग नाव बॉब खथिंग की इस वीरता के कारण, इनकी इस दूरदर्शिता के कारण ये क्षेत्र आज भी भारत में शामिल है। उन्नीस सौ नब्बे में इनका देहांत हो गया और अब उनकी याद में एक म्यूजियम वहां पर बनाया गया है जिसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। तो कई बार इस तरह की चीजें जो होती हैं, इस तरह के जो उपलब्धियां होती हैं, इस तरह के लोग जो होते हैं, उनके बारे में सवाल पूछा जाता है, तो ये जानकारी आपको निश्चित तौर पर होनी चाहिए। ठीक है, चलिए अभी के लिए इतना ही। इसमें कुछ और नया होगा तो मैं आपको बताऊंगा। जाते जाते एक बार फिर से बता दूं, हमारी पांच किताबों का एनसीईआरटी का सेट आपको मिल सकता है ग्यारह सौ निन्यानवे में अगर आप एजे लाइव कोड लगाएंगे।
एनसीईआरटी कैसे पढ़नी है, कितनी पढ़नी है, वो सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी अगर आप ये सेट ले लेंगे। और पूरे UPSC के लिए किताबें कहां से पढ़नी है, कौन सी पढ़नी है, ये प्रॉब्लम का समाधान है हमारा ये 18 किताबों का सेट, जो आपको एजे लाइव कोड लगा के मात्र बयालीस सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा। तो इनमें से जो भी आपको सूटेबल लगे उससे आप आज ही ले लीजिए। और किताबें ऑर्डर करते समय कृपया अपना एड्रेस बहुत केयरफुली, बहुत सावधानी पूर्वक भरिएगा। जो पता आप भरेंगे किताबें वहीं पहुंचेंगी। ठीक है, चलिए इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।